नमस्कार। अच्छे अच्छे लोगों के गुण भी इस वक्त खत्म हो जाते हैं। जी हां, आपके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज हैं, बहुत सारे गुण हैं, बहुत सारे एटिकेट्स हैं, लेकिन एक बात ध्यान रखना, जब आपके अंदर ये दो चीजें आई ना, तो वो सारे गुण, वो सारे एटिकेट्स और वो सारी क्वालिटीज खत्म हो जाएगी। स्वयं भगवान श्री कृष्ण गीता में कहा और भगवान श्री राम ने रामचरित्र मानस में कहा कि ये दो बातें जिसके अंदर आ जाती है ना, उसके सारे गुण, अच्छे अच्छे लोगों के गुण खत्म हो जाते हैं। और वो दो बातें क्या हैं ये देखिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जब इंसान को क्रोध आता है, गुस्सा आता है, तो उसके मन से सारे गुण खत्म हो जाते हैं। चाहे उसके अंदर कितनी क्वालिटी हो, लेकिन जब गुस्सा दिमाग में बढ़ जाता है ना, दिल और दिमाग में बढ़ जाता है ना, तो उसे कुछ नजर नहीं आता है, बस उसके माइंड में गुस्सा ही गुस्सा भरा रहता है और वो सामने वाले पे अपना गुस्सा निकाल देता है। और गुस्सा दो मिनट का होता है और दो मिनट के गुस्से में सारा सब कुछ तहस नहस कर देता है। और जैसे उसका गुस्सा शांत होता है ना, फिर उसे रियलाइज होता है, फिर उसे रिग्रेट होता है कि मैंने ये क्या कर दिया, मैं उस वक्त दो मिनट रुक जाता तो आज ये स्थिति नहीं होती, उस वक्त मैं थोड़ा धीरज धर लेता तो आज ये स्थिति नहीं होती। तो भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि क्रोध इंसान को पागल कर देता है। और जब क्रोध शांत, कहते हैं ना कि जब तूफान आता है ना, तो चारों तरफ तबाही मचा देता है। और वो तबाही कब दिखती है? जब तूफान गुजरने के बाद चारों तरफ तबाही तबाही दिखाई देती है। वैसे ही क्रोध है, क्रोध आता है उस वक्त कुछ दिखाई नहीं देता है, वो क्रोध उस वक्त सिर्फ तबाही तबाही करता है। और जैसे ही क्रोध शांत होता है ना, तब तबाही दिखती है कि यार मैंने ये क्या कर दिया है, मैंने किसको मार दिया यार, मैंने क्या नुकसान कर दिया है यार, मैंने ऐसा क्या कर दिया। फिर वो पश्चाताप की अग्नि में जलता रहता है। तो ध्यान रखना, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि क्रोध आपके अंदर ऐसी चीज है ना कि आपके सारे गुण को खत्म कर देती है, चाहे आप कितने ही अच्छे व्यक्ति क्यों ना हो। और सेकंड, संगत। ध्यान रखना, आपकी संगत भी आपके अच्छे गुणों को खत्म कर देगी, चाहे आपके अंदर कितने अच्छे गुण हो। भगवान श्री राम रामचरित्र मानस में कहते हैं कि जब नदी पहाड़ों से निकलती है ना, तो पहाड़ों से निकलती है तो उसके अंदर कितनी जड़ी बूटियों का रस मिला हुआ होता है और कितना पानी मीठा होता है उस नदियों का। लेकिन जब नदी धीरे धीरे बहती बहती जब सागर में मिल जाती है ना, तो क्या होता है, नदी के सारे गुण नष्ट हो जाते हैं।
उसकी औषधीय गुण तो नष्ट होते ही हैं, साथ में उसका मीठापन भी नष्ट हो जाता है और वो सागर में मिलकर सागर जैसी हो जाती है, खारी बन जाती है नदी, क्योंकि वो सागर में मिल गई। तो भगवान श्री राम कहते हैं कि अपनी संगत को अच्छी रखना। आप बिल्कुल अच्छे व्यक्ति हो, लेकिन आपकी संगत बुरे लोगों के साथ में है, आपकी संगत गलत लोगों के साथ में है, तो आज नहीं तो कल संगत का असर आपके ऊपर आएगा। बुरे लोग आपकी अच्छी आदतें नहीं सीखेंगे, लेकिन आप बुरे लोगों की बुरी आदतें सीख जाते हो। एक बात ध्यान रखना, अच्छी आदतें सीखने में बहुत टाइम लगता है, मेहनत लगता है और इंसान को अच्छी नहीं लगती है कोई अच्छी बात सीखना, लेकिन वही बुरी बात होना तो कोई टाइम नहीं लगता है, इंसान जल्दी जल्दी में सीख जाता है। कहते हैं ना कि बुरी आदतें कभी सीखी नहीं जाती है, बुरी आदतें तो अपने आप अंदर आ जाती है। कैसे आती है? संगत से। और अच्छी आदतों को पता है आपको सीखना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ा हार्डवर्क करना पड़ता है, तब जाके अपने अंदर अच्छी आदतें आती है। तो अच्छी आदतें और बुरी आदतों में दो ही अंतर हैं। बुरी आदतें तो अपने आप अंदर आ जाती है, लेकिन अच्छी आदतों को सीखना पड़ता है। तो भगवान श्री राम कहते हैं कि अपनी संगत अच्छी रखना। आपकी संगत बुरी होगी ना, आप कितने ही अच्छे क्यों ना हो, एक दिन आप भी बुरे बन जाओगे। तो ध्यान रखना, क्रोध और संगत एक ऐसी चीज है ना, आपके अच्छे अच्छे गुणों को भी खत्म कर देगी। तो अपने क्रोध पर काबू रखना और अपनी संगत अच्छी रखना।